तो आज हम सीखने वाले हैं कि ये करेक्टर को कैसे रिमूव किया जाता है। जो भी आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ वो प्रोडक्शन लेवल में होने वाला है। जैसा हम प्रोडक्शन लेवल में उसे काम करते हैं, एनालाइज करते हैं, जैसे भी शॉट को ट्रीट किया जाता है, सेम वैसा ही मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप स्टार्टिंग टू एंड शॉट को कैसे कंप्लीट करते हैं। तो आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से आइडिया हो जाएगा कि प्रोडक्शन लेवल पे कोई भी शॉट को स्टार्ट कैसे किया जाता है और एंड कैसे किया जाता है। तो आज कुछ स्टेप बाय स्टेप होने वाला है। ये ट्यूटोरियल मैं बिगनर्स के लिए रखने वाला हूँ। जो भी लोग अब इंडस्ट्री में आना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट को कैसे हटाया जाता है प्रोडक्शन लेवल पे, तो ये वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ। तो वो इस वीडियो से देख के समझ पाएंगे कि इंडस्ट्री काम कैसे करती है, उनका पाइपलाइन कैसा है। आज हमारा शॉट कुछ ये होने वाला है। तो इस शॉट में मैंने थोड़ा बहुत ऐड किया है, मैंने डिफोकस ऐड किया है इस शॉट में, थोड़ा समझाने के लिए कि कुछ ऐसा शॉट अगर आपको मिलता है तो आपको किसी भी चीज़ को कैसे हटाना है, किन किन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, पूरी वीडियो को देखें, स्किप कोई भी पार्ट ना करें। अगर आप बेसिक समझना चाहते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट को हटाने के लिए बेसिक क्या होते हैं, तो आप इस वीडियो को अगर पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आने वाला है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारा एनालाइज your shot. अपनी वीडियो जैसे ही आपको शॉट मिला, समझिए आप एक प्रोडक्शन लेवल पे हैं और आप अभी ज्वाइन हुए हैं, तो आपको एक शॉट मिला है। तो आपको सबसे पहले करना क्या है, आप शॉट मिला, आपको टास्किंग मिल गया, जैसे कि आपको यहाँ पे बता दिया गया है, बता दिया गया है कि रिमूव this character, ठीक है। अभी आपको टास्किंग मिल गया है कि इस करेक्टर को आपको यहाँ से हटाना है, ठीक। तो आपका सबसे पहला काम क्या होना चाहिए, आपका सबसे पहला काम यही होना चाहिए, आप एनालाइज करें आपके शॉट में कैसा मोशन है, कैसा क्या-क्या चीज़ें आपको करनी पड़ सकती हैं। तो जैसे आपको मैं भी समझाता हूँ, तो सबसे पहले आपको करना क्या होता है, अपने शॉट को प्ले करें और शॉट में आपको ये देखना है, ये शॉट मेरा टू डी से जाएगा, थ्री डी से जाएगा, स्मार्ट वेक्टर से चला जाएगा या प्लेनर ट्रैकर से चला जाएगा, ठीक है। और अगर मैं इस चीज़ को हटा रहा हूँ तो मुझे क्या चीज़ बनानी है, अभी मुझे इस करेक्टर को हटाना है तो मुझे यहाँ पे ये रोड जो है ये बनानी पड़ेगी जो इसके नीचे है, ठीक है।
तो इतना आपको समझ में आ गया। अभी इसके बाद आपको एनालाइज क्या करना होता है कि आपको कौन से फ्रेम में जाके प्लेट बनानी। अभी मैं प्लेट अगर यहाँ बना दूँ लास्ट फ्रेम में, तो आपको लगता है कि वो वर्क कर जाएगी? नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि आपके पास यहाँ पे कोई भी डिटेल नहीं है और जैसे ही मैं प्लेट को फर्स्ट फ्रेम में लेके आने वाला हूँ तो आपके पास ये इतनी सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। तो पहली चीज़ आपके दिमाग में ये क्लियर होनी चाहिए कि आपको प्लेट कहाँ बनानी है, ठीक है। कभी भी प्लेट आप डिफोकस में नहीं बनाएंगे, जहाँ पे भी प्लेट सबसे ज़्यादा शार्प है आप वहीं पे अपनी क्लीन प्लेट बनाएंगे। उसके बाद आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको रेफरेंस कहाँ मिल रहा है सबसे ज़्यादा, आपको रेफरेंस कैसे देखना है आप ये समझिए। अगर आप इस करेक्टर को हटा रहे हैं तो आप इस ज़मीन को, इस रोड को बनाने वाले हैं, तो आपको टेक्सचर को मैच करना पड़ेगा। लेकिन हो क्या रहा है, ये लास्ट में जाके डिफोकस हो जा रहा है, तो हमारी जो प्लेट बनने वाली है वो फर्स्ट फ्रेम में ही बनेगी, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो इसके बाद ये इतना समझने के बाद आप अपना शॉट स्टार्ट कर सकते हैं। आप समझ सकते हैं कि हाँ मुझे इसमें कैमरा लगेगा, मैं projection करने वाला हूँ शॉट में क्योंकि इसका मोशन कुछ ऐसा है, ठीक। उसके बाद मैं इस फ्रेम में ये प्लेट बनाने वाला हूँ। तो आपके दिमाग में अगर ये चीज़ क्लियर हो गई तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी कोई भी शॉट करने में। इतना होने के बाद आपको सबसे पहले करना क्या होता है, इसका साइज देख लें। ये हमारा एच डी में है, तो क्या है, सबसे पहले अपना प्रोजेक्ट सेटिंग कर लें। और जब तक आपका प्रोजेक्ट सेटिंग नहीं होगा तो आपको बाद में जाके दिक्कत आएगी, आपको एकदम से याद आएगा कि मेरा प्रोजेक्ट सेट ही नहीं था, मैंने कैमरा निकाल लिया, मैंने ट्रैक कर लिया, मैंने हर चीज़ कर ली, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, शॉर्ट को एनालाइज करें, एनालाइज करने के बाद अपना प्रोजेक्ट सेटिंग कर ले, ठीक है, कॉम को सेव कर ले। इतना होने के बाद आपको करना क्या है, अब आपको अपनी फुटेज को डिनॉइज करना है। सबसे पहला काम यही होता है, आपको अपनी फुटेज को डिनॉइज करना है। तो मैं आपको डिनॉइज करना भी थोड़ा बता देता हूँ, डिनॉइज कैसे किया जाता है। अभी यहाँ पे जो मेरा प्रोजेक्ट सेटिंग है वो सही हो रखा है बिल्कुल, ठीक है। और मैंने कॉम सेव इसलिए नहीं किया है, मैं तो सिर्फ आपको समझा रहा हूँ, लेकिन आपको कॉम को ज़रूर से सेव करना है, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, डिनॉइज लेना है।
मैं बाहर का कोई प्लगइन यूज़ नहीं कर रहा हूँ, न्यूक का नोड है वही यूज़ करने वाले हैं हम। तो अभी क्या करना है हमें, आपको उठा के यहाँ पे से रख देना है और वन टू वन टू करके चेक करना है। लेकिन आपको सिर्फ ग्रेन उतना निकालना है जिससे आपका डिटेलिंग ना जाए। अभी जैसे कि मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि मेरा डिटेल जा रहा है, तो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं जिससे कि आपकी डिटेल बची रहे। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे पूरा क्लीन हो गया। तो कभी भी डिनॉइज ऐसे नहीं किया जाता है, ठीक है। तो एक्चुअली ये तो वैसे भी मेरा डाउनलोड फुटेज है तो इसलिए थोड़ा अच्छे से काम नहीं कर रही है। अगर आप प्रोडक्शन लेवल पे काम करेंगे तो उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, तो उसी तरीके से ये डिनॉइज भी काम करता है। तो अभी इसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ यहाँ पे, हाँ, तो अभी मेरे लिए ये सही है। इसके बाद आप क्या करें, रेंडर ले लें डिनॉइज का। वो इसलिए कह रहा हूँ मैं, अगर आप रेंडर ले लेंगे डिनॉइज का तो अब क्या होगा, आपकी कॉम्प हैवी नहीं होगी। मान लीजिए आपके पास एक बड़ी कॉम्प बन जाती है और आपने डिनॉइज यहीं पे लगाया हुआ है, तो जब भी आप नीचे कभी भी व्यू करेंगे तो पहले इसे रीड करेगा, इसके बाद नीचे जाएगा, तो उससे क्या होगा, आपकी सॉफ्टवेयर क्रैश हो सकता है, बंद हो सकता है। तो सबसे इजी वे क्या होता है, आप डिनॉइज करें और यहाँ पे एक राइट नोड लगा के इसका रेंडर ले लें। तो यहाँ पे मैं एक रेंडर ले लेता हूँ इसका, यहाँ पे एक फोल्डर बना देता हूँ डिनॉइज के नाम से, जिससे मुझे आइडेंटिफाई रहे कि ये डिनॉइज है वो स्कैन है। और यहाँ से रेंडर ले लेता हूँ। इसके बाद हमारा काम क्या है कि हमने यहाँ पे डिनॉइज कर लिया है शॉट। इसके बाद तीसरी चीज़ क्या आती है, आपको बनानी है क्लीन प्लेट। तो अभी हमने सबसे पहले ही सोच लिया है, अभी हमें सोचने की ज़रूरत नहीं है कि क्लीन प्लेट कहाँ बनेगी और कैसे बनेगी। तो अभी हमें करना क्या है, ये हमारा डिनॉइज यहाँ पे आ गया है। तो अभी मैं फर्स्ट फ्रेम में यहाँ पे क्लीन प्लेट बनाना चाहता हूँ। तो अभी मैं देखता हूँ कि यहाँ पे रेफरेंस के नाम पे कुछ भी नहीं है, क्योंकि जैसे ही आगे फ्रेम जा रहा है तो वो ब्लर हो जा रहा है, उस चीज़ को हम यूज़ नहीं कर सकते हैं शॉट में। अगर आपके शॉट में रेफरेंस होता तो आपको प्रॉपर रेफरेंस लेना पड़ता, लेकिन इस शॉट में कैसा है कि अगर मैं यहाँ प्लेट बनाता हूँ, इसके बाद यहाँ पे ब्लर हो गया है, तो वैसे भी कुछ दिखाई देने वाला नहीं है।
तो इसके लिए मैं फ़ोटोशॉप का यूज़ करने वाला हूँ। और कुछ लोग बोलेंगे कि आप सिलाउट का यूज़ क्यों नहीं कर रहे हैं। सिलाउट का मैं मोस्टली यूज़ करता हूँ, सीक्वेंस पेंट में करता हूँ। क्लीन प्लेट बनाने के लिए मुझे थोड़ा कम टाइम लगता है फ़ोटोशॉप में, तो इसलिए मैं फ़ोटोशॉप का यूज़ करता हूँ। और सीक्वेंस पेंट में सिलाउट में भी मारता हूँ। तो चलिए फ़ोटोशॉप में क्लीन प्लेट बना लेते हैं एक। तो ये फ़ोटोशॉप ओपन होने के बाद मैं अपने फुटेज को यहाँ पे ले आता हूँ। मैं सिंगल फ्रेम लेने वाला हूँ, तो सिंगल फ्रेम से ही हम समझ जाएंगे कि हमें कैसे यहाँ पे हटाना है उसे। तो अभी मैं क्या करता हूँ, सिंपल तरीके से जैसे हम फटाफट से हटा सकते हैं वो तरीका देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ से मैं क्या करता हूँ, कंटेंट अवेयर फिल कर देता हूँ, जिससे कि हमें ये हटके मिल जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा शेडो का पार्ट है, इसको भी हम रिमूव कर लेते हैं यहाँ से। तो कुछ ऐसा यहाँ पे लेके यहाँ से मैं फिल कर देता हूँ, तो कुछ ऐसा अपने को यहाँ पे मिल जाने वाला है। ठीक है, तो इतना होने के बाद इसे सेव कर लें यहाँ से। तो आपका जो फुटेज है वो जेपैग नहीं रहेगा। ये तो मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए यहाँ पे जेपैग ले लिया है, नहीं तो या तो आपको ई एक्स आर मिलेगा या तो आपको डी पी एक्स मिलेगा। तो यहाँ पे आप लिखिए सी पी, सी पी मतलब क्लीन प्लेट, और उसके अंदर सेव करें। तो अभी आप देख रहे होंगे जैसे कि मैंने बहुत ही तरीके से यहाँ पे देखेंगे हर चीज़ रखा है, स्कैन अलग रखा है, डिनोइज अलग है, सी पी अलग है। आपको अभी फोल्डर वाइज रखना है। इससे बेनिफिट क्या है, अगर आप किसी को अपना फाइल शेयर करते हैं तो उसे समझने में आसानी होगी कि आपने चीज़ें कहाँ पे कैसे रखी हैं। इससे ये पता चलता है कि आप कितना सीरियस है अपने काम को लेकर। ठीक है, हमारा काम सिर्फ यही नहीं है कि हमें काम ख़त्म करके देना है, तो उस चीज़ को ऑर्गेनाइज तरीके से भी हमें करना आना चाहिए। अभी जैसे कि मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ बैकड्रॉप डाल के कि ये हमारा डिनॉइज कॉम्प है। ठीक है, तो कभी भी हमें लगेगा कि हाँ डिनॉइज हमने कहाँ से किया था, कितना किया था, तो अपने पास ये रहने वाला है। ठीक, तो ये हमारा डिनॉइज है। अभी मैं अपना प्लेट लेके आता हूँ, तो सीपी के अंदर ये हमारी क्लीन प्लेट है।
तो आप जैसे यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो हमारा क्लीन प्लेट भी बनके तैयार हो गया है, ठीक है। और ये क्लीन प्लेट बिल्कुल प्रॉपर नहीं है, मैं पहले आपको बता रहा हूँ। आपका क्लीन प्लेट कैसा होना चाहिए मैं आपको समझा देता हूँ। आपका क्लीन प्लेट के ये जो पिक्सल आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये भी चेंज नहीं होने चाहिए। अगर आप प्रोडक्शन लेवल पे काम कर रहे हैं तो आप जितने पार्ट को हटा रहे हैं वही पार्ट सिर्फ यहाँ पे चेंज होना चाहिए। आपका ये पार्ट में कोई भी इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। अगर शेडो आ रहा है तो वो अलग बात है, लेकिन उसके लिए भी आपका टेक्सचर वहीं पे रहना चाहिए, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें, उस पर टाइम दे क्लीन प्लेट बनाने में। जब आपकी क्लीन प्लेट बन जाएगी उसके बाद हमारा अगला प्रोसेस है कि हम अपने शॉट को ट्रैक करें। तो आपको अपने शॉट को ट्रैक करना है। जैसे कि हमने स्टार्टिंग के प्रोसेस में समझ लिया था कि ये जो शॉट है ये थ्री डी कैमरे का शॉट है, ये हमें कैमरा projection करना पड़ेगा। तो अभी हमें करना क्या है, जो हमारी डिनॉइज प्लेट है उसमें हम अपना कैमरा निकालेंगे, ठीक है। अभी एक बेनिफिट आपका ये है डिनॉइज का कि अगर आप ग्रेन वाली फुटेज में कैमरा निकालेंगे उससे क्या होता है, कभी हैवी ग्रेन होने की वजह से आपका कैमरा जो निकलता है उसमें बहुत सारे शेक होते हैं जो सही नहीं है। तो आप कभी भी जब कैमरा निकालें अपनी फुटेज को डिनॉइज ज़रूर से करें। डिनॉइज फुटेज का यूज़ करने से आपका ये बेनिफिट होगा कि उसके अंदर कोई भी आपको जीटर नहीं मिलेगा। इसके बाद आपको करना क्या है, जब भी आपको कैमरा निकालना है तो थोड़ा बहुत क्या करें, अपनी फुटेज के साथ कलर को ऐसा करें कि वो आराम से कैमरे को पकड़ पाए, जो कैमरे के पॉइंट है आपकी फुटेज के साथ स्टिक रह पाए, ठीक है। जैसे कि थोड़ा ग्रेड कर दें, थोड़ा शार्पन का यूज़ करें, ठीक है, जिससे कि ये डिटेल अच्छे तरीके से उसे दिखाई देंगी यहाँ पे, है ना। उसके बाद हमें करना क्या, हमें लेना है कैमरा ट्रैकर। यहाँ पे कैमरा ट्रैकर लेने के बाद तो मैं आपको सजेशन यही करूँगा, किसी भी चीज़ को आप हटा रहे हैं उसका एक रफली आप रोटो मारें, उसका बेनिफिट बहुत ज़्यादा होता है। एक रफली रोटो हम यहाँ पे इस करेक्टर का यहाँ पे ले लेते हैं और लास्ट फ्रेम में जाते हैं क्योंकि मोशन ज़्यादा नहीं है। तो ये कुछ हमने यहाँ पे रोटो मार लिया इस करेक्टर का ना, और इसे हम लगाएंगे कैमरे के मास्क में।
इसके बाद हमें जाना है सेटिंग में जाना है। सेटिंग के बाद हमें जाना है नंबर ऑफ फीचर्स में कि हम कितने फीचर्स यहाँ पे दिखाना चाहते हैं। जैसे मैं दिखाना चाहता हूँ 500, ठीक है। इसके बाद थ्रेशोल्ड को मैं नहीं छेड़ूंगा, फीचर सेपरेशन को मैं नहीं छेड़ूंगा। अब मैं जाऊंगा यहाँ पे प्रीव्यू फीचर में। जैसे ही प्रीव्यू फीचर करूंगा तो आप कहेंगे कि आपने अभी रोटो मारा था, लेकिन अभी भी हमें ये कैरेक्टर के ऊपर आपको यहाँ पे ये फीचर पॉइंट दिखाई देने वाले हैं। तो इसको कैसे हटाया जाता है? फीचर पॉइंट को हटाने के लिए आपको करना क्या है, आपको जाना है मास्क अल्फा पे। जैसे ही आप मास्क अल्फा करेंगे तो होगा क्या कि आपका जितना भी आपने रोटो मारा है वहाँ पे आपके फीचर पॉइंट नहीं आएंगे, ठीक। इससे बेनिफिट क्या है? इससे बेनिफिट ये है क्योंकि इस कैरेक्टर का मोशन अलग है और आपके बैकग्राउंड का मोशन अलग है। हमारी क्लीन प्लेट जो चलने वाली है वो बैकग्राउंड के मोशन से चलने वाली है, तो हमें इस कैरेक्टर के मोशन से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो इस कैरेक्टर को जैसे ही आप माइनस करेंगे उतना ही अच्छा आपका कैमरा सॉल्व होगा, ठीक है। तो अभी जैसे कि हमने यहाँ पे प्रीव्यू फीचर कर दिया है, इसके बाद आपको मोस्टली कुछ ज़्यादा छेड़ना नहीं होता है, ठीक है। मोस्टली कुछ ज़्यादा नहीं छेड़ना है आपको। आप बस क्या करें, यहाँ पे ट्रैक कर दें। जैसे आप ट्रैक करेंगे तो क्या होगा, ये एक बार आगे जाएगा, एक बार बैकवर्ड आएगा। इससे होगा क्या कि अच्छे से आपका कैमरा आपको मिल जाएगा। तो जैसे कि अभी आप देखेंगे यहाँ पे हमारी जो एरर वैल्यू आई है 1.09 आई है। तो हमें जो एरर रखना होता है वो 1 के नीचे रखना होता है। तो अभी हमें क्या करना है, ऑटो ट्रैक पे जाना है। ऑटो ट्रैक पे आने के बाद सबसे पहले आप क्या करें, फोकल लेंथ को चेक करें, पोजीशन को चेक करें, रोटेशन को चेक करें और यहाँ पे कर दें रिफाइन सॉल्व। ये क्या करेगा, आपके ट्रैक को और रिफाइन कर देगा, ठीक। अभी आपको यहाँ पे ये जो दिख रहे हैं येलो, ये है आपके अनसॉल्व्ड, ये आपके सॉल्व ही नहीं हुए हैं, ठीक है। और अगर इसमें आपको रेड दिख रहे हैं, ये आपके हैं रिजेक्टेड पॉइंट, जो आपके कैमरे ने रिजेक्ट कर दिए हैं, ठीक। इनको आप क्या करें, पहले डिलीट करें। तो जैसे ही आप डिलीट रिजेक्टेड पॉइंट करेंगे तो आपके जो रेड पॉइंट है यहाँ पे जहाँ पे भी थे वो हट जाएंगे। जैसे आप डिलीट अनसॉल्व करेंगे तो आपके जो ये येलो कलर के पॉइंट्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं ये हट जाएंगे, ठीक है। इतना हो गया। इसके बाद ये आप देखेंगे मिन लेंथ, इसका मतलब क्या होता है कि आपके कैमरे की जो आपने फीचर पॉइंट्स जो आपने निकाले हैं इनकी लेंथ कितनी है, वो कैसे आप देखेंगे।
तो जैसे आपको करना है क्या है, कोई भी फीचर पॉइंट के ऊपर माउस को लेके जाएंगे तो आपको ट्रैक लेंथ दिखाता है। तो इसमें क्या दिखा रहा है, जैसे इसमें 88 दिखा रहा है, इसमें 84 है। और अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ, जो भी ये रेड हो रहे हैं इसका मतलब क्या है, इनकी जो लेंथ है वो 27 से नीचे है। अगर मैं इसको देखता हूँ ये 21 है, 14 है, 9 है, 22 है, 7 है। तो आप समझ में आ गया होगा कि मिन लेंथ किस लिए होता है। मैं चाहता हूँ कि जो 27 से नीचे हैं उन्हें मैं डिलीट कर दूँ, तो इनको मैं ऐसे रखता हूँ, ठीक है। इसके बाद आपका जो ट्रैक एरर है उसे आप 3 तक रखें और इसको भी कम कर दें। लेकिन इसको इतना भी कम नहीं कर देना है कि आप, मैंने बोला है कि 3 रखना है तो 3 नहीं रखना है, ऐसा नहीं है। जहाँ की चीज़ आप हटा रहे हैं, जैसे कि हमारी जो प्लेट है वो यहाँ पे है, अगर मैं इसको कम करता रहूँगा तो ये सारे पॉइंट रेड हो जाएंगे, तो मेरे किसी काम में आने वाले ही नहीं है। तो ऐसा नहीं होता है, ये आपके शॉट के अकॉर्डिंग होता है कि आपको कितने फीचर पॉइंट वहाँ पे रखने हैं। ये ऐसा कोई पक्का कोई फिक्स अमाउंट नहीं है वहाँ पे कि आपको इतना ही एरर वहाँ पे रखना है, ऐसा कुछ नहीं है। जहाँ पे जितने फीचर पॉइंट आपको मिल रहे हैं उतने आप रखिए। तो मैं कुछ इतना कम कर देता हूँ और यहाँ से करता हूँ, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे हमारा सॉल्व एरर कितना है, 0.98। तो ये परफेक्ट है। अभी इससे ज़्यादा मुझे इसे कुछ नहीं छेड़ना है। इसके बाद जो सबसे मेन काम आता है हमारा सीन ओरिएंटेड। हमें अपने सीन को ओरिएंट करना पड़ता है, जैसे जो कैमरा है उसे बताना पड़ता है कि हमारा लोकेशन या हमारा पोजीशन क्या है, ठीक है। इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि ये चीज़ अगर आप समझ लेंगे तो आपके कैमरे में दिक्कत नहीं आने वाली। इसके बाद आपको करना क्या है, आप जाएं सीन प्लस में जाएं और यहाँ पे क्रिएट कर दें। इसके बगल में आपको एक ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, इसका मतलब क्या है मैं आपको अभी समझा देता हूँ। अभी मैं इसको अनचेक करता हूँ, ठीक है, और क्रिएट करता हूँ। तो आप देखेंगे कैमरे में ये रेड कलर का ए बना रहा है, ठीक है। और अगर मैं इसे चेक करके क्रिएट करता हूँ तो ग्रीन कलर का ई बना रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है अगर मैं इसको चेक करके क्रिएट करता हूँ तो ये आपके कैमरे से लिंक रहता है। अगर जैसे मानिए मैं बाद में जाके भी अगर मुझे लगता है कि कैमरा और ज़्यादा सॉल्व करना चाहिए था मुझे, तो अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो ये ऑटोमेटिक लिंक है। जितनी बार भी मैंने कैमरा यूज़ किया होगा ऑटोमेटिक वहाँ पे ये अमाउंट सही हो जाने वाली है, ठीक। अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इसे अनचेक कर दें, ठीक है। अभी दिक्कत क्या होती है, अगर आप बोलेंगे क्यों हम ये तो रखेंगे, हम यहाँ पे लिंक करके रखेंगे कि हम कभी चेंज करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं, लेकिन उसकी दिक्कत क्या है, अगर गलती से मुझसे ये डिलीट हो जाता है, अगर गलती से आप इसे डिलीट कर देते हैं तो ये काम करने वाला नहीं है, क्योंकि ये इससे पेयर था। इस चीज़ को आप ढंग से समझिए, ठीक है। अगर ये लिंक नहीं होगा तो क्या ये इंडिपेंडेंट है, इसको इसकी ज़रूरत नहीं है। आपने एक बार यहाँ से निकाल दिया तो ये यूज़ होता रहेगा। इस चीज़ का समझिए, इसका ड्रॉबैक भी है, फ़ायदा भी है, तो आपको अपने हिसाब से इसे यूज़ करना है, ठीक है। तो अभी जो हमारी मेन बात आती है, अपना सीन को ओरिएंट कैसे करते हैं, तो उस चीज़ को देख लेते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले ये निकलने के बाद आपको करना क्या है, आप जो यहाँ पे फीचर पॉइंट देख रहे हैं इसको आपको बताना होगा आपका ओरिजिन क्या है, मतलब कि आपका ग्राउंड कहाँ है, ठीक है। तो अभी जैसे कि आप देखेंगे ये यहाँ पे अलाइन है, इस ग्रिड के नीचे अलाइन है, ठीक है। तो हमारा ग्रिड के नीचे अलाइन नहीं होना चाहिए। तो उस चीज़ के लिए आपको करना क्या होता है, जो भी ग्राउंड है आपका वहाँ के कुछ पॉइंट्स को सिलेक्ट करें, राइट क्लिक करें, ग्राउंड प्लेन में जाएं, सेट टू सिलेक्टेड। यहाँ पे ग्राउंड प्लेन के अंदर जाने के बाद करें सेट टू सिलेक्टेड। तो ये क्या है, आपका ग्राउंड को आइडेंटिफाई कर देंगे, डिफाइन कर देंगे कि ये आपका ग्राउंड है। तो अभी देखेंगे जो ग्रिड के नीचे थे वो ग्रिड पे आ चुके हैं। इससे बेनिफिट क्या है कि आपका जो शॉट है वो आप वो एक ग्रिड के ऊपर अलाइन हो जाता है। जब भी आप कैमरा निकालें तो ग्राउंड प्लेन को अलाइन जरूर करें। उसके बाद हमारा काम क्या आता है, मैं लेता हूं कार्ड। अभी हम सीन ओरिएंटेड करना सीखेंगे कैसे किया जाता है, ठीक। यहाँ से मैं सीन को जोड़ता हूँ कार्ड के अंदर। तो अभी मैं देखूंगा मेरा कार्ड कहाँ पे आ रहा है, कैमरे के सामने आ रहा है लेकिन गलत आ रहा है। तो अभी मुझे क्या करना है, ये कार्ड को रोटेट करना है। रोटेट आप यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है, नहीं तो यहाँ पे आप वैल्यू डालेंगे रोटेशन में 90, तो ये ऐसे घूम जाने वाला है, ठीक है, सामने आ जाने वाला है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान आपको रखना है यहाँ पे कि हमारा जो, एक मिनट इसको थोड़ा कार्ड को छोटा करते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे हमारा ग्राउंड जो है वो ऐसा सीधा खड़ा नहीं है, तो हमारा कार्ड कैसा होगा, लेटा हुआ होगा, ऐसा कार्ड नहीं रहेगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होता है, यहाँ पे कार्ड के ऑप्शन के अंदर आपको दिखेगा ओरिएंटेशन, इसको आप करें जेड एक्स, इससे होगा क्या कि कार्ड आपका लेट जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करना है, जो कार्ड हमारा छोटा है थोड़ा, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, अभी आप क्या करें, कीबोर्ड में कंट्रोल और शिफ्ट को प्रेस करें, इससे क्या होगा अपने कार्ड को आप बड़ा कर सकते हैं।
ठीक है, कुछ इतना बड़ा करता हूँ मैं, और इसके बाद कार्ड को थोड़ा ऐसा करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ पे हो चुका है। ठीक, तो अभी यहाँ पे मैं इस चीज़ को देख नहीं पा रहा हूँ, तो अभी क्या करें, आप दो चीज़ें कर सकते हैं। तो एक तो ग्रिड ले सकते हैं, यहाँ पे आपको ग्रिड यहाँ पे दिखाई देने वाली है। अभी ये जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये हमारे कैमरा ट्रैकर पॉइंट क्लाउड है। इसको अभी ऑफ करता हूँ और ग्रिड को थोड़ा बड़ा करता हूँ। ठीक है, और इसका कलर भी थोड़ा चेंज करता हूँ, कलर कुछ अभी भी ये अलाइन नहीं हुआ है ढंग से, तो क्या करना है, कैमरा ट्रैकर पे जाना है, सीन में जाना है, यहाँ पे रोटेशन थोड़ा सा इसका अभी भी सही नहीं है। तो अभी आप यहाँ पे देखेंगे ये हमारी ग्रिड है, हमने यहाँ पे अलाइन कर लिया। अभी इसे चेक करते हैं कि हमारा कैमरा जा कैसा रहा है। तो मैं आपको थोड़ा फुल स्क्रीन करके दिखाता हूँ कि हमारा ग्रिड कैसा जा रहा है। तो जैसे अभी आप देखेंगे हमारी ग्रिड प्रॉपर अलाइन होके जा रही है हमारी ग्राउंड के साथ, तो मतलब कि हमारा कैमरा बिल्कुल सही है, हमने सही निकाला है। तो आपको अभी समझ में आ गया होगा ओरिएंटेशन कैसे करते हैं। ठीक है, इसके बाद आपको करना क्या है, आपने यहाँ पे ये कैमरा सॉल्व कर लिया है, इसे एक बैकड्रॉप दे देते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप बैकड्रॉप का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा करें, जिससे होता यह है कि आपको ही समझने में दिक्कत नहीं आएगी। अभी इसके बाद हमारा वो प्रोसेस स्टार्ट होता है जहाँ पे एक हम कॉम्प बनाएंगे कि अगर कोई भी चीज़ को आपको हटाना है तो उस चीज़ के लिए हम किस किस नोड का यूज़ करते हैं उस चीज़ को हटाने के लिए। यहाँ पे मैं अपना डिनॉइज प्लेट लेता हूँ और यहाँ पे अभी मैं डिनॉइज प्लेट की मुझे ज़रूरत नहीं है। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से लेता हूँ स्कैन को, जिसके अंदर ग्रेन भी है हमारा और हमारा फुटेज जो कि हमने फर्स्ट फ्रेम में बनाया है। ठीक है, तो अभी आपको करना क्या होता है वो समझ लेते हैं, कॉम्प कैसे तैयार किया जाता है।
ये आपका क्लीन प्लेट है जो यहाँ पे रखा रहेगा। अगर आप इसी फुटेज में से कोई फ्रेम को यूज़ कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे फ्रेम होल्ड लगाना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं है, हमने क्लीन प्लेट बनाई है तो ये आप यहाँ पे देखेंगे इसका फ्रेम रेंज वन वन है, ठीक, मतलब इसमें एक ही फ्रेम है तो ये प्ले होने वाला ही नहीं है। और अगर मैं आपको स्कैन दिखाऊं तो स्कैन के अंदर आपको यहाँ पे हंड्रेड फ्रेम यहाँ पे आपको दिखाई देने वाला है कि ये फ्रेम यहाँ पे है। तो अभी आपको करना क्या होता है, आप प्रेस करेंगे के को, के का मतलब होता है कॉपी नोड आएगा आपका। आप यहाँ पे टैब प्रेस करके भी कॉपी नोड लिखेंगे वो तब भी आ जाने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे के नोड लेने के बाद आपको करना क्या है, आप क्या करें, शिफ्ट एक्स को प्रेस करें तो आपका क्या होगा, बी ऊपर चला जाएगा, ए इधर आ जाएगा। तो आपको एक रोटो लेना है। तो एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब तक ये रोटो पे नहीं लगेगा तो ये एरर आपको दिखाता रहेगा, ठीक है। इस नोड के बारे में भी आपको मैं बताऊंगा ये नोड करता क्या है। तो अब आपको करना क्या है, आप क्या करें, स्कैन को व्यू करें और आप देख लें कि आपका कैरेक्टर कितना दूर तक जा रहा है, ठीक है, उतना रोटो आपको लेना है। तो मैं कुछ रोटो जो लेता हूँ यहाँ से, कुछ ये रोटो ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ पे एज ब्लर देता हूँ। तो अभी आपको मैं समझाता हूँ कि कॉपी नोड करता क्या है। कॉपी नोड करता क्या है कि आपका जो ये अल्फ़ा है, जो आपने यहाँ पे रोटो मारा है, यहाँ पे आप देखेंगे ये एक अल्फ़ा जनरेट कर रहा है। कॉपी नोड क्या करता है, वो अल्फ़ा को आपके फुटेज में ऐड कर देता है। आपको समझाता हूँ, जैसे कि अभी आप देखेंगे आपकी फुटेज में ए प्रेस कर रहा हूँ तो कोई भी अल्फ़ा नहीं, ठीक है। अब मैं कॉपी नोड से चेक करता हूँ तो आपका अल्फ़ा यहाँ पे इंक्लूड कर दिया आप, तो उसने किया क्या है, आपका अल्फ़ा आपकी फुटेज में जोड़ दिया है, ठीक है। अब इसके बाद एक नोड आता है प्रीमल्ट। प्रीमल्ट क्या करता है, अगर किसी भी चीज़ में कोई अल्फ़ा है तो उसको वो कट कर लेता है अपने आरजीबी फॉर्मेट से, या कोई भी अगर आपके पास फुटेज है और आपके पास अल्फ़ा है तो प्रीमल्ट की हेल्प से आप उसे अलग कर सकते हैं। अगर समझिए मैं सीधा प्रीमल्ट को यहाँ जोड़ूं तो कुछ नहीं आने वाला, क्योंकि अल्फ़ा ही नहीं है ना मैं यहाँ पे। आप देखेंगे ए प्रेस कीजिए, आप फुटेज में अल्फ़ा ही नहीं है तो प्रीमल्ट काम कैसे करेगा। अगर यही चीज़ मैं यहाँ पे लगाता हूँ तो आप देखेंगे आपके पास अल्फ़ा आ रहा है। तो आपको ये दो नोड जो हैं ये समझ में आ गए होंगे। कुछ लोग इन करते हैं, मास्क करते हैं, मैं आपको प्रीफर करता हूँ कि आप कॉपी नोड का यूज़ करें। इससे होता क्या है, जब आपकी कॉम्प बड़ी हो जाती है तो क्या होता है, वो नोड जो है कई बार करप्ट हो जाते हैं, आपका अल्फ़ा सही से आ नहीं पाता है।
तो उससे बचने के लिए आप पहले से कॉपी और प्रीमल्ट का यूज़ करें। चलिए, अभी आपने क्या किया, उतनी फुटेज यहाँ पे कट कर ली है। तो मैं क्या करता हूँ, एक मर्ज नोट लेता हूँ और ए हमारा ऊपर रहेगा, बी हमारा इधर रहेगा। ए हमारा फोरग्राउंड होता है, बी हमारा बैकग्राउंड होता है। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे आपने सिंगल फ्रेम हटा लिया है, लेकिन जैसे मैं आगे जाऊंगा तो आप देखेंगे यहाँ पे कैमरा ट्रैक नहीं है। तो कैमरा ट्रैक करने के लिए आपको अभी याद होगा हमने यहाँ पे कैमरा निकाला है, हमने कार्ड भी सेट कर रखा है। तो अभी आपको करना क्या है तो वो समझ लेते हैं। ये कॉपी करें, सीन को कॉपी करें, कार्ड को कॉपी करें, कैमरे को कॉपी करें, इसे लेके आए यहाँ पे। मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि कैमरा प्रोजेक्शन के अंदर इन सब का क्या रोल है, ये कैसे काम करते हैं। तो अभी आपको करना क्या है, आपको लेना है प्रोजेक्ट थ्री डी। अभी मैं एक बार कॉम बना लेता हूँ, उसके बाद आपको समझाता हूँ कि कैसे काम करती है ना। तो अभी क्या है, अभी मैं आपको समझाता हूँ कि ये इसका मतलब क्या होता है। तो जैसे कि ये कैमरा आपको यहाँ पे कैमरा दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इसके बाद जैसे आप ये थ्री डी प्रोजेक्शन देख रहे हैं, ये क्या कर रहा है, ये जो फुटेज है इसको थ्री डी में आपको दिखा रहा है, प्रोजेक्ट कर रहा है, जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इसके बाद जो कार्ड है, जैसे कि कार्ड हमने यहाँ पे रखा हुआ है, तो आपको ये ज़मीन दिखाई दे रही होगी, ये रोड दिखाई दे रही होगी, ठीक है, जो कार्ड के ऊपर प्रोजेक्ट हो रही है। कार्ड हमारा एक तरह का, आप ये समझिए, आप सिनेमा थिएटर में जाते हैं, वहाँ पर प्रोजेक्टर होता है, वो हमारा कैमरा है यहाँ पे, और वहाँ पे एक स्क्रीन होती है जहाँ पे प्रोजेक्ट किया जाता है, वो हमारा यहाँ पे कार्ड है। तो इस तरीके से समझिए कि कैमरा और कार्ड हमारा एक चीज़ें दिखाने के लिए है, उसका दूरी दिखाने के लिए, उसका डिस्टेंस दिखाता है। अभी जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे ये दिखा रहा है कैमरे से ये चीज़ कितना दूर है, तो ये चीज़ कार्ड और कैमरा आपके यहाँ पे करते हैं। और फ्रेम होल्ड का मतलब क्या होता है, फ्रेम होल्ड से ये होता है, उससे आइडेंटिफाई हो जाता है कि ये मेरा रेफरेंस फ्रेम है, यहाँ पे मेरी क्लीन प्लेट बनी है, मुझे यहाँ से प्रोजेक्शन को स्टार्ट करना है। ये कोई भी फ्रेम हो सकता है, ये बीच में भी हो सकता है, लास्ट में भी हो सकता है, ठीक है। इतना होने के बाद मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप यहाँ पे एक नोड यूज़ करें, मोशन थ्री डी। ये क्या करता है, आपके कैमरे के हिसाब से यहाँ पे मोशन को जनरेट करता है, ठीक। इसके बाद अपडेट करें यहाँ पे।
और एक लें वेक्टर ब्लर जिसके आगे वी लिखा होगा। इसे आप जैसे यहाँ पे लेंगे और यूवी चैनल पे आप करेंगे मोशन, तो क्या होगा, जो भी कैमरे का मोशन है, जैसे जो मोशन ब्लर है आपके शॉट में, वो आपका क्लीन प्लेट के अंदर भी आ जाएगा। ठीक है, तो अभी देख लेते हैं लास्ट फ्रेम में जाके। अभी यहाँ पे ये हटा हुआ है, लेकिन हमारा क्या है, डिफोकस हो रहा है शॉट, तो आपको डिफोकस भी करना है शॉट को। तो क्या करते हैं, यहाँ पे लेता हूँ डिफोकस को, एनिमेट करता हूँ और लास्ट में जाके डिफोकस को बढ़ा देता हूँ। अभी आपको लग रहा है यहाँ पे थोड़ा हमारा जो कैमरा है ऊपर नीचे हो रहा है ना। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे हमारा जो मोशन है इसको कैसे मैच किया जाता है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, डिफोकस को हटाता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे लेता हूँ ग्रिड वार्प। ठीक है, तो अभी क्या करना है आपको, अपने यहाँ पे जो भी आपने प्लेट है उसको आपको व्यू करना है और आपको क्या करना है, यहाँ पे जो सेटिंग में आउटपुट है इसे कर दें आप सोर्स। ठीक, और यहाँ पे ये जो ऑप्शन है इसको यहाँ पे सिलेक्ट करें। ठीक है, अभी इसके बाद हम इसे आइडेंटिफाई करेंगे इसके पॉइंट को, और इसे सिलेक्ट करके आप जैसे Z press करेंगे इससे होगा क्या, ये अलाइन हो जाता है थोड़ा, और इसको भी थोड़ा यहाँ पे अलाइन कर देते हैं, इसको अलाइन कर देते हैं आप। और यहाँ पे ये आप प्लस आइकन देख रहे होंगे, इससे क्या है आप ऐड कर सकते हैं यहाँ पे और, और भी चीज़ें। तो अभी आप देखेंगे मैंने जैसी इसकी शेप थी मैंने वैसे ही इसको बनाया है। इससे होता क्या है, इससे बेनिफिट ये है कि आपको ग्रिड करने में दिक्कत नहीं आती। अभी आपको करना क्या है, यहाँ से कॉपी करें या पेस्ट करें, यहाँ पे एक प्लस आइकन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करें, कॉपी करें, पेस्ट करें, बस इतना करना है। और आउटपुट में जाके आपको करना है दोबारा से सोर्स वाप। ठीक, इतना करने के बाद इसे यहाँ पे प्लग इन कर दें।
अभी यहाँ पे तो आपका कोई भी बेनिफिट आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देने वाला, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, मैं इससे कोई भी चीज़ को एडजस्ट कर सकता हूँ, मैनेज कर सकता हूँ। जैसे कि मेरा जो ब्लैक डॉट है यहाँ पे है और ये अभी यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक। तो मैं करता हूँ इस पर कंट्रोल कंट्रोल आई को प्रेस करता हूँ तो ये मुझे यहाँ पे दिखाई देने वाला है। और मैं जो अपनी मेन स्क्रीन है यहाँ पे क्यू प्रेस करके इसको ऑफ करने वाला हूँ। और मैं इसको व्यू करके यहाँ पे व्यू करके यहाँ पे सही करने वाला हूँ। तो मुझे पता है मेरा पॉइंट यहाँ पे है, तो मैं ये सिलेक्ट करता हूँ और जो अपना नंबर लॉक होता है उसमें टू को प्रेस करता हूँ, जिससे ये नीचे आएगा। जैसा अभी आप देखेंगे यहाँ पे, देखा नीचे आया वो, उसको मैं उसके अकॉर्डिंग मैच कर लूँगा यहाँ पे। और आप देखे होंगे ये इधर जा रहा है थोड़ा, तो अभी क्या है ये मेरे पास यहाँ पे है, इसको यहाँ से पूरा सेलेक्ट करूँगा, ऊपर से पूरा यहाँ तक सेलेक्ट करूँगा और इधर को मूव करूँगा जितना मुझे ज़रूरत है। इसको फटाफट से मैं मैच कर लेता हूँ। तो ये हमने ऑलमोस्ट मैच कर लिया है, ठीक है। आप इसे और टाइम देंगे तो और अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। तो मैंने आपको एक बेसिक आइडिया दे दिया है कि आपको मैच कैसे करना चाहिए, ठीक है। इसके बाद मैं डिफोकस को ऑन करता हूँ। तो यहाँ पे ना थोड़ा ग्रेड भी है, हल्का सा ना डार्क ग्रेड है। तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पे एक ग्रेड नोट लेंगे, फर्स्ट फ्रेम में की लगाएंगे और लास्ट फ्रेम में जाएंगे। थोड़ा सा मैं इसको गेन को बढ़ाता हूँ, कम करता हूँ मतलब। तो देखेंगे यहाँ पे हमने इस चीज़ को मैच कर लिया है, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे कि किन चीज़ों का हमने यूज़ किया है, यही सब चीज़ें हम प्रोडक्शन लेवल पे भी यूज़ करते हैं, ठीक है। अभी इसके बाद ये हमारा शॉर्ट होने के बाद हमारे पास एक चीज़ क्या बच जाती है, हमारे पास बच जाती है यहाँ पे कि आपको डालना है ग्रेन, क्योंकि हमने इस फुटेज को किया है डिनॉइस। जो हमारी क्लीन प्लेट यहाँ पे बन रही है इस पे, ये हमारी डिनॉइस प्लेट है, ठीक है। तो अभी आपको करना क्या है, यहाँ पे ले एफ रीग्रेन लेना है आपको। एफ रीग्रेन लेने के बाद आप इसको यहाँ लगाएं, इसको यहाँ कनेक्ट करें, फ्रेम होल्ड दें यहाँ पे। जैसे आप फ्रेम होल्ड देंगे उसके बाद आपको यहाँ पे सेट करना है कि कौन सा फ्रेम आप रेफरेंस फ्रेम लेना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप एक एरिया देंगे सेलेक्ट करने के लिए।
इसके बाद आपको करना क्या है, गेन रिस्पॉन्स पे जाना है, यहाँ पे सैंपल करना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और एक चीज़ आपको करनी है, जब भी आप ग्रेन डालेंगे यहाँ पे अनप्रीमल्ट करें और यहाँ पे प्रीमेल्ट का यूज़ करें। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपका पूरा शॉट कंप्लीट हो चुका है, आपने पूरा प्रोजेक्शन कर लिया है, ग्रेन डाल लिया है। आपको मैंने ये भी बता दिया है कि ग्रेड कैसे करते हैं, ग्रिड वार्प का यूज़ कैसे करते हैं, डिफोकस कैसे यूज़ किया जाता है। मोस्टली जो हर चीज़ एक शॉट के अंदर यूज़ की जाती है वो आज हमने सब चीज़ सीख ली है यहाँ पे। अब इसके नीचे हमें करना क्या है, एक रिफॉर्मेट लगाना है, ठीक है, और एक राइट नोट लगाना है। तो राइट नोट के अंदर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो आपका यहाँ पे कलर स्पेस है वही कलर स्पेस आपका राइट नोट के अंदर भी रहना चाहिए, नहीं तो आपका कलर स्पेस में आपको दिक्कत आ सकती है, ठीक है। तो इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस इसे यहाँ से कॉपी करें, जहाँ पे भी आपको रेंडर मारना है वहाँ पे जाएं, एक रेंडर का फोल्डर बनाएं और उसके अंदर रेंडर डाल दें और यहाँ से रेंडर पे क्लिक कर दें। तो अभी जैसे कि देखेंगे हमारा रेंडर यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ से एक बार रेंडर को प्ले कर लेते हैं। तो जैसे कि आप अभी देखेंगे हमने प्रोडक्शन लेवल टेक्निक से इस चीज़ को रिमूव करना यहाँ पे सीख लिया है और ये फुटेज का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इस फुटेज से प्रैक्टिस कर सकते हैं मेरी वीडियो देख के कि प्रोडक्शन लेवल पे कैसे किया जाता है, और ये चीज़ आपकी बहुत हेल्प करेगी आगे जाके भी कि आपको पहले बेसिक आइडिया रहेगा कि आपको शॉर्ट स्टार्ट करने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगली बार मिलते हैं, धन्यवाद।